हाई दोस्तों वेलकम आज का टापिक है डिफ्रेंस बिट्विन दा नॉन डेश्ट्रेक्टिव टेस्चिंग और नॉन डेश्ट्रेक्टिव एवलेशन मुझे बहुत सारे मिसेश आया है फेस्बुक के जरिये से और यूटुब के जरिये से कि हर को यह पूछने लगे कि सर् दोनों में जैसा हम दो वर्ट चीज़ करते हैं जैसा कुछ लोग कहते हैं अडिटी और कुछ लोग कहते इंडी दोस्तों यह वीडियो के आखरी तक लगे रही है क्योंकि मैं आपको वीडियो के एंडिंग तक एक कंक्लूजन देने वाला हूं कि तहीं में कुछ डिफ्रे है जैसा कि अब इस्ट्री में देखा गया स्टार्टिंग पॉइंट आपसे ऑं डोनогंडी टेस्टेंग तरी तो यह अगर कमपेनी के उपपर different करता है अगर कमपेनी नौन देस्टिव टेस्टिंग तर्म यूज करना चाहती है तो यूज वो यूज करना चाहती है तो यूज करें आगर या NDE जिसे कि नौन देस्टिव एवलेशण बट कमपेनी ये बतलाना चाहती है कि हम कुछ थोड पर वर्क करती है वह अक्सर अंडी यी टम यूज करती है जो कंपीनी सब यी तरह के मेदर्स पर वर्कॉट करती है वह अंडी टम यूज करती है सो मीनिंग में दो सेम है बट एक पैशन है कंपीनी के यूज करने से मेरे रिसर्च में थोड़े बहुत डिफरेंसस मैं मुझे पता चला है देखिए क्या क्या है डिफरेंसस है कि देखिए कुछ कंपी इस कैते हैं कि एंडी टी की में ओनली लूकेट करने डिफित साबब करने जो मितर्स रहते हैं वह rit बड इंडी डी डी puisque और वह कंपीनी कि बताते हैं कि और डिफे को कrouशन करना और उसके साइज को मेंजर करना और श्यप का पता चलाना और इस के सबीके डिटेल्स में बदलाने जो कम्पट्री रहती है उसे वह कम्पएनी कहते है कि अपने अपको इन्डिक कीम्पेनी है बलके onditt by एक सिंपल की है He he so Kee Itaguay means non-destrictive association so a non-destrictive तेस्टिंग को चलाने का एक बोर्ट रहता है, हूँ हमें पता है, जैसा कि इंडिया में ISNT है, और आलवर वर्ल्ड ASNT है, so ASNT means American Society for Non-restrictive Testing, but ये कभी सुनाया, ASNE means American Society of Non-restrictive Evaluation, no, नहीं सुनाया, so इससे हम ये conclusion दे सकते हैं कि ND term is same as NDT, but better term is NDT, not NDE, thank you guys, please subscribe and share this video to your friends, thank you.